हेलो फ्रेंड्स आज मैं इस वीडियो में कुछ वास्तु टिप्स बताने जा रही हूँ वास्तु शास्त्र एक एंशेंट साइन्स है जो हमारे घर या ओफिस में प्रोस्परेटी, मेंटल पीस, हार्मोनी को लाने में हेल्प करता है और हमें बताता है कि घर ओफिस बिजनेस में कौन सी चीज़े होनी चाहिए और कौन सी नहीं साथ ही हमें यह बताता है कि किस चीज़ के लिए कौन सी दिशा सही होगी तो आईए जानते हैं अगर आप ओफिस या होम के लिए प्लॉट देख रहे हैं तो वास्तु शास्त्र के हिसाब से वो रेक्टेंगुलर या स्क्वेयर होना चाहिए होम एंटरेंस के लिए पूर्व दिशा याने की इस डायरिक्शन बहुत शुभमानी जाती है इसका ये रीजन है कि सूरज पूर्व में उखता है और कहा जाता है कि वो घर में पॉजिटिव एनरजी और लाइट्स लाता है और एक दिशा है जो होम एंटरेंस के लिए एकसिप्टेबल है वो है नौर्थ इस्ट घर का जो मुख्यदवार सभी दरवाजे से कद में बढ़ा हो या ये ध्यान में रखे ओफिस का डूर किसी भी और ओफिस के सामने कैंटीन या टेलिफोन बूद के पास नहीं होना चाहिए उसे शुब नहीं माना जाता ओफिस का इंटरेंस डूर यानि जो में डूर है वो पूर्व या उत्तर दिशा में रखना चाहिए कीचन का वास्तु करते समय टाइल्स के बात आई तो सिरामीक, मूजेक, टाइल्स या मार्बल्स लगाए आपका जो कीचन है वो घर के साउथ इस्ट कॉर्णर में होना चाहिए अगर पॉसिबल ना हो तो नौर्थ वेस्ट भी डायरेक्शन चलेगी बट मेक शूर की गैस स्टोव साउथ इस्ट डायरेक्शन में रखा गया हो ओफिस में कैफेटेरिया या कैंटीन साउथ इस्ट या फिर नौर्थ वेस्ट में होनी चाहिए घर में टॉइलेट बनाने के लिए साउथ वेस्ट और साउथ ये डायरेक्शन सबसे अच्छी है और वही ओफिस में टॉइलेट दक्षिन पुर्व याने की साउथ इस्ट याने नौर्थ वेस्ट डायरेक्शन में होना चाहिए टॉलेट का डूर और विंडोस साउट डायरेक्शन छोड़ कर अन्य किसी भी डायरेक्शन में बनाना चाहिए अपने घर या ओफिस के शान्ती और खुशी के लिए इंपोर्टन्ट है कि तीन साल में कम से कम एक बार नवगरह पूजा या फिर गनेश पूजा करे ये घर या ओफिस के वास्तु दोश को दूर रखने में हेल्प करता है ओफिस में जो बैटने की अरेंजमेंट है वो खिड़की की तरफ पीठ वाली ना हूँ साथ ही फरनिचर याने की डेस्क डिवार से 6 इंच हटकर रखे बेडरूम हमेशा घर के साउथ वेस डायरेक्शन में हो क्योंकि ये जगह पुरुत्विस्तान है और आरामदायक है बेडरूम घर के मिडल पार्ट में ना बनाए हो सके तो बेडरूम में मीरर ना रखे अगर मीरर है तो वो बेड के सामने ना रखे ऐसी जगर रखे जिसे आप सोते समय मीरर में ना दिखे बेडरूम के दिवारों के लिए जो रंग है वो ज्यादा डार्क ना हो सोते समय उत्तर दिशा में पैर और दक्षिन दिशा में सिर रख कर सोए वास्तु शास्त्र के नुसार घर में भगवान और मूत व्यक्ति की फोटो एक साथ ना लगाए घर में या ओफिस में बन पड़ी वाच या फिर इलेक्ट्रोनिक इंस्ट्रूमेंट ना रखे दर्वाजा खोलते या बन करते समय उसकी करकर आवाज ना हो उसका ध्यान रखे वास्तु में सुख सम्रुद्धी लाने के लिए फ्लिएट, रिंगिंग बेल, लाफिंग बुद्धा, क्रिस्टिल बॉल, मिरर एंड गलोब जैसे चीजे रखे वास्तु के में डूर पर लक्ष्मी जी या गंपदी जी की प्रतिमा लगाए क्योंकि ये शुब होता है ओफिस या घर के बाहर हो सके तो प्लांट लगाए जिससे पॉजिटिव एनर्जी रहती है if you like our video don't forget to click it and share it via facebook, instagram, whatsapp and other social media platform or site also to subscribe us to receive our new videos regularly don't forget to click bell icon to receive updates we will keep posting 3 to 4 videos once a week regularly you